आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
रूस यूक्रेन के बीच जंग का आज तीसवां दिन, संयुक्त राष्ट्र ने कहा मानवीय संकट के लिए पुतिन जिम्मेदार। आज होगी चीनी विदेश मंत्री वांग यी और जयशंकर की मुलाकात, द्विपक्षीय रिश्तों की गाड़ी पटरी पर लाने की होगी कोशिश। बीरभूम हिंसा का मामला पहुंचा सुप्रीम कोर्ट, एस I T गठन की मांग की गई। पेट्रोल डीजल के रेट में फिर हुआ अस्सी पैसे का इजाफा। लखनऊ में शपथ ग्रहण की भव्य तैयारी, आज शाम चार बजे योगी दूसरी बार लेंगे सी एम पद की शपथ, पी एम मोदी भी होंगे मौजूद। नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं प्रदेश का विश्वसनीय चैनल prime TV. तो चलिए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों की ओर। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भारी सहमति के एक प्रस्ताव पारित करके यूक्रेन में मानवीय संकट के लिए रूस को दोषी ठहराया है। प्रस्ताव में तुरंत संघर्ष विराम लागू करने और लाखों नागरिकों समेत घरों, स्कूलों और अस्पतालों की सुरक्षा करने की अपील की गई है। गुरुवार को ये प्रस्ताव पांच के मुकाबले एक सौ चार मतों से पास हो गया। इस प्रस्ताव के विरोध में मतदान करने वाले पांच देशों में बेलारूस, सीरिया, उत्तर कोरिया, इट्रिया और रूस शामिल है। प्रस्ताव रूस की आक्रामकता के गंभीर मानवीय परिणामों की निंदा करता है। प्रस्ताव में यह भी कहा गया कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय ने पिछले कई दशकों में इतना बड़ा मानवीय संकट यूरोप में नहीं देखा। स्थायी सदस्यों में अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन और रूस शामिल है, लेकिन रूस को केवल एक मत चीन का मिला, जबकि तेरह अन्य सदस्य देश अनुपस्थित रहे। ब्रिटेन के संयुक्त राष्ट्र को राजदूत बारबरा वुडवर्ड ने रूसी प्रस्ताव को सनकी प्रयास बताया, जो संकट का दोहन करने के लिए है। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का दस मार्च को आया ऐतिहासिक परिणाम आज अपने अंजाम तक पहुंचेगा। योगी दो पॉइंट ज़ीरो की आज से शुरुआत हो जाएगी। भव्य आयोजन के बीच योगी आदित्यनाथ लगातार दूसरी बार यूपी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। योगी के साथ मंत्रियों की भी लंबी टीम होगी। तैयारियां भव्य हैं और मेहमानों की भी काफी लंबी लिस्ट है। योगी के साथ करीब पैंतालीस मंत्री भी शपथ ले सकते हैं। शपथ से पहले सारी औपचारिकताएं भी पूरी कर ली गई हैं। सबसे पहले केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में कल योगी आदित्यनाथ ने एन डी ए के विधायक दल का नेता चुना गया। विधायक दल के नेता चुने जाने के बाद योगी आदित्यनाथ राजभवन पहुंचे और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल से मिलकर सरकार बनाने का दावा पेश किया। इसके बाद बी जे पी नेताओं और सहयोगियों के साथ राजभवन में बहुमत होने का समर्थन पत्र राज्यपाल को भी सौंपा गया है। देश की जनता पर एक बार फिर महंगाई की मार पड़ी है। आज पेट्रोल और डीजल के दामों में फिर से बढ़ोतरी देखने को मिली। दिल्ली में पेट्रोल और डीजल के दाम करीब अस्सी पैसे तक बढ़ा दिए गए हैं, जिसके बाद राजधानी में एक लीटर पेट्रोल की कीमत सत्तानवे रुपए और और डीजल की कीमत नवासी रुपए सात पैसे हो गई है। चार महीने से ज्यादा के अंतराल के बाद मंगलवार को पहली बार इन कीमतों में बदलाव किया गया था, जिसके बाद आज तीसरी बार ईंधन महंगा हुआ है। देश की आर्थिक राजधानी में एक लीटर पेट्रोल की कीमत एक सौ बारह रुपए इक्यावन पैसे और डीजल की भी कीमत बढ़ गई है। आशंका है कि रूस के खिलाफ मौजूदा प्रतिबंध ज्यादा वैश्विक आपूर्ति को कम कर देंगे और विकास को भी प्रभावित करेंगे। कच्चे तेल की कीमत सीमा भारत के लिए चिंता का विषय है, क्योंकि इससे पेट्रोल और डीजल पंद्रह से करीब पच्चीस रुपए तक महंगे हो सकते हैं। फिलहाल भारत अपनी जरूरतों का पचासी फीसद कच्चे तेल का आयात करता है। prime tv पर खबर चलने के बाद जैसे ही परिवहन विभाग की नींद टूटी, वैसे ही फर्रुखाबाद बस स्टेशन पर डग्गामार बस संचालकों के खिलाफ ए आर टी ओ ने चेकिंग अभियान चलाया। ए आर टी ओ द्वारा अचानक शुरू किए गए चेकिंग अभियान से अवैध बस संचालकों में हड़कंप मच गया, जिसके बाद ए आर टी ओ के सामने ही डग्गामार बसों में सवारियां भरते दिखे अवैध बस संचालक, जिसके बाद बस संचालक ने गाड़ी भगाने की भी कोशिश की। वहीं ए आर टी ओ ने तत्काल कार्रवाई करते हुए बस को पकड़वाकर तुरंत सीज कर दिया, जबकि कार्रवाई के दौरान ए आर टी ओ ने कहा कि अवैध डग्गामार बसों के खिलाफ चेकिंग अभियान लगातार अब जारी रहेगा।
जो शिकायतें थी कि रोडवेज के आसपास जो है वो जो है सवारियों को आकर्षित करके भरते हैं, जो कि इलीगल है, क्योंकि रोडवेज के जो है कम से कम एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर जो है कोई प्राइवेट जो है बस आकर के सवारी नहीं भर सकती है। तो उस क्रम में उसको पाया गया तो उसको यहाँ जो है I T I चौकी में उसको बंद किया गया है।
और रेगुलर ये कार्रवाई जारी रहेगी।
ऐसा है, हम लोग अभी ज्वाइंट चेकिंग कर रहे थे रोडवेज पे, क्योंकि रोडवेज से प्राइवेट गाड़ियां अक्सर सवारी लेके चली जाती हैं तो रोडवेज के रेवेन्यू को नुकसान होता है। तो उसी क्रम में ये गाड़ी सवारी भर रही थी तो हम लोगों ने इसको पकड़ा और यहाँ पे I T I में लाके बंद कर दिया। ड्राइवर मौके से भाग गया। ठीक है, तो हम लोग की ज्वाइंट चेकिंग चल रही थी, ए आर एम साहब थे, ए आर टी ओ साहब थे, हम थे और हमारा इन्फोर्समेंट स्टाफ भी था। हाँ। तो ये बस है, पैंतीस सीटर बस है, यू पी छिहत्तर टी जीरो छः सौ इक्कीस।
अच्छा, इसको सर सीज करने का।
prime TV पर खबर चलने के बाद परिवहन विभाग की नींद टूटी, जिसके बाद ए आर टी ओ ने कार्रवाई करते हुए बस स्टेशन पर डग्गामार बसों की सघन चेकिंग की। इस दौरान बस संचालकों में हड़कंप भी मच गया। वहीं कार्रवाई के दौरान ए आर टी ओ ने कहा कि लगातार जो ये चेकिंग अभियान है ये पूरे जनपद में जारी रहेगा। गाजियाबाद नगर निगम सीमा के अंतर्गत नगर निगम की भूमि पर कब्जा करने वालों के खिलाफ नगर आयुक्त महेंद्र सिंह तंवर के निर्देश पर अब कार्रवाई की जा रही है। वहीं इस कड़ी में बीते दिनों वसुंधरा जोन स्थित महक बैंक्वेट हॉल को हटाकर नगर निगम की जमीन को कब्जा मुक्त कराया गया, जिसके बाद अपर नगर आयुक्त ने बताया कि कब्जा मुक्त जमीन लगभग दस हजार वर्ग मीटर थी। आगे नगर आयुक्त ने बताया कि नगर सीमा में कहीं भी सरकारी निगम की जमीन पर अगर कब्जा पाया जाएगा तो उस पर तत्काल कार्रवाई की जाएगी।
आज दिनांक चौबीस मार्च दो हज़ार बाईस को गाजियाबाद नगर निगम की टीम के द्वारा वसुंधरा जोन में सौर ऊर्जा मार्ग पर महक पार्टी लोन जो अवैध रूप से गाजियाबाद नगर निगम की भूमि पर काबिज था, उनके खिलाफ कार्रवाई करके उस ज़मीन को कब्जा मुक्त कराया गया। ज़मीन का जो क्षेत्रफल है लगभग दस हज़ार वर्ग मीटर ज़मीन थी, जिसकी मार्केट वैल्यू अस्सी से पचासी करोड़ रुपए पाई गई है। आज उसको कब्जा मुक्त करा लिया गया है और अब वो गाजियाबाद नगर निगम के, के अन्य कार्यों के लिए उपयोग।
खबर फर्रुखाबाद से है, जहां हरसिंहपुर गोवा कायमगंज रोड पर एक तेज रफ्तार चारपहिया वाहन ने बाइक सवार को टक्कर मार दी, जिसके बाद घायल बाइक सवार को मौके पर मौजूद लोगों ने आनन फानन में सी एच सी में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद युवक की गंभीर हालत को देखते हुए उसे जिला अस्पताल लोहिया रेफर कर दिया। बताया जा रहा है कि बाइक सवार युवक ससुराल से वापस आ रहा था जब यह हादसा हुआ।
कहाँ है ससुराल इनकी?
थाना?
मऊ दरवाजा।
अच्छा, एक्सीडेंट कहाँ पे हुआ है?
ये हरसिंहपुर कायमगंज रोड पे हुआ है।
अच्छा, तो पता चला किससे टक्कर हुई है?
बोलेरो से टक्कर हुई है।
अच्छा, तो आप लोगों को सूचना कैसे मिली?
सूचना अस्पताल से बरौन वाले हॉस्पिटल से मिली।
अच्छा अच्छा, आ, तो अभी कहाँ लेके आए?
अभी पहले लोहिया ले गए थे, फिर लोहिया से उन्होंने कहा यहाँ कोई बंदा नहीं है तो सिटी में लेके आए हुए।
सिटी में लेके आए। तो इस मामले पुलिस सूचना दी आपने?
पुलिस सूचना कर दी है,
अच्छा, तो क्या पता चला गाड़ी मौके से फरार हो गई, गाड़ी वाला गाड़ी?
गाड़ी बरामद हो गई। तो।
तो खबर फर्रुखाबाद से अभी आपने सुनी, जहां पे एक तेज रफ्तार गाड़ी ने बाइक सवार को टक्कर मार दी, जिसके बाद मौके पर मौजूद लोगों ने घायल को सी एच सी में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने प्राथमिक उपचार के बाद युवक को गंभीर हालत में देखते हुए उसे जिला अस्पताल रेफर कर दिया, जहां उसका इलाज जारी है। वहीं घायल युवक के परिजन ने बताया कि मौके पर ही जिस गाड़ी से युवक का एक्सीडेंट हुआ था उसे बरामद भी किया गया है। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक को तत्काल भर्ती कराया और शिकायत के बाद आगे की कार्रवाई में जुट गई है। अलीगढ़ के थाना रोरावर से लगभग सौ मीटर दूर पर तेज धूप के चलते सी सी रोड का एक फट गई, जिससे आसपास के लोगों में सड़क फटने की अफवाह फैल गई। सैकड़ों लोग दूर दूर से आकर फटी सड़क देखने उमड़ पड़े, जिसके कारण सड़क अवरुद्ध हो गई, जिसके चलते सड़क के दोनों ओर जाम लग गया और सड़क फटने को लेकर लोगों में तरह तरह की अब चर्चाएं भी होने लगी, जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने सड़क पर लगे जाम को हटवाया है। तो तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं किस तरह भी गर्मी की शुरुआत हुई है और लगातार गर्मी ने लोगों पर कहर बरपाना शुरू कर दिया है। वहीं एक ऐसी खबर भी अलीगढ़ से सामने आई, जहां गर्मी के चलते एकाएक सड़क फट गई, जिसको देखने लोगों की भारी भीड़ सड़क पर उमड़ पड़ी। वहीं तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं किस तरह फटी सड़क को देखने के लिए लोगों का भारी हुजूम सड़क के दोनों किनारों पर मौजूद है।
पूरा मामला का ये सड़क वैसी फट गई है, गर्मी ते वैसी ही दोपहर को फट गई है और ऐसी कोई बात ना है कि लीक है गई है सड़क जो है, ऊपरली सीमेंट जो है वो लीक है गई है। और वही को जो है बवंडर बना दो कि यहाँ वो है वो को बाबा लेकर आए कि दादी लेकर आई कि फलाना है वो कि ढिमको है वो, और कोई बात ना है यहाँ। नहीं नहीं कोई बात नहीं है यहाँ ऐसी। हम मौजूद हैं यहाँ, हम बैठे हैं यहाँ, जब कोई
काफी भीड़ आ रही है, इसको हटाया नहीं जा रहा।
भीड़ हट रही ना है साहब पुलिस।
खबर सीतापुर से है, जहां नगर पालिका अधिशासी अधिकारी ने मुख्य बाजार स्थित we mart को सीज कर दिया है। बताया जा रहा है कि नगर पालिका की तरफ से सभी बकायेदार जिनका एक करोड़ से अधिक देनदारी बाकी है, उन्हें नोटिस भेजने के बाद भी उनकी नोटिस को गंभीरता से नहीं लिया गया, जिसके चलते नगर पालिका को ये कड़ा कदम उठाना पड़ा।
नगर पालिका की तरफ से जो बड़े बकायेदार हैं, जो काफ़ी बड़े बकायेदार हैं, उनको तालाबंदी और सीलिंग की कार्रवाई की गई है, क्योंकि बहुत बार नोटिस देने के बावजूद, बहुत बार इन्हें चेताने के बावजूद इनके द्वारा कोई संज्ञान नहीं लिया गया और इनकी बकायेदारी अग्रवाल हीरो, नरेंद्र हीरो और वी मार्ट, इनकी बकायेदारी जगदीश अग्रवाल जी जो इसके मालिक हैं, इनकी बकायेदारी दोनों लोग की मिला करके दो करोड़ से कहीं ज़्यादा है और ये मार्च उन्नीस तक की फिगर है। यदि हम दो हज़ार इक्कीस तक की बात करें, असेसमेंट हो जाएगा इनका, तो इनकी बहुत बड़ी बकायेदारी निकल के आएगी। तो ऐसे में इनको ऊपर सख्त कार्रवाई करते हुए नगर पालिका प्रशासन की तरफ से जिला प्रशासन के सहयोग से।
खबर गाजियाबाद से है, जहां पुलिस और बदमाश की मुठभेड़ में एक बदमाश घायल हो गया। लोनी सी ओ रजनीश कुमार बंथला नहर के पास चेकिंग कर रहे थे। इसी बीच एक संदिग्ध बाइक सवार पुलिस को देख फायर कर भागने लगा। पुलिस ने बदमाश का पीछा करते हुए उसके पैर पर गोली मारी, जिसके बाद घायल बदमाश को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। आरोपी थाना शास्त्री पार्क के चौदह लाख की लूट सहित कई अन्य थानों से वांछित चल रहा था।
संदिग्ध व्यक्ति जो अपने बाइक से था, वो पुलिस पार्टी को देख करके अचानक तेजी से बाइक घुमा करके भगा। पुलिस पार्टी ने संदेह के आधार पर उसका पीछा किया। उसने पुलिस पार्टी पर फायर किया, पुलिस ने भी जवाबी फायर किया, जिसमें कि बदमाश घायल हो गया है। और प्रारंभिक पूछताछ में जो जानकारी सामने आई है, अफसर पुत्र मेनू उसने नाम बताया है, उसके ऊपर सत्रह से अधिक मुकदमे पंजीकृत हैं। चार मुकदमों में फिलहाल वो वांछित चल रहा है, जिसमें तीन मुकदमे दिल्ली के हैं और एक मुकदमा थाना लोनी का भी है। थाना लोनी और एस ओ जी टीम ने काफ़ी साहस का परिचय दिया है और उसको घायल को भेजा गया है चिकित्सा हेतु अस्पताल भेजा गया, अग्रिम विधिक कार्रवाई।
बी जे पी के दोनों एम एल सी प्रत्याशी आशीष यादव और ओम प्रकाश सिंह निर्विरोध चुने गए। दोनों ही एटा, मथुरा, मैनपुरी से प्रत्याशी थे। जिला निर्वाचन अधिकारी ने दोनों को विजेता का होने का प्रमाण पत्र दिया। दोनों ने जीत के बाद जनता का आभार भी जताया, साथ ही कहा कि हम पी एम मोदी और योगी आदित्यनाथ के निर्देशन में लगातार विकास कार्य करते रहेंगे।
आप लोगों ने दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह का भी समय देखा था और आप ये समय भी देखेंगे। प्रयास भरपूर, उम्मीद से ज़्यादा आप लोगों को सभी को विश्वास दिलाता हूँ, हमारे यहाँ शांति, सुकून और सबसे पहली चीज़ विकास होता रहेगा और आगे भी होगा। और बेरोजगारी समस्या को जो भी बची हुई है उसको भी हम लोग कम करने का प्रयास करेंगे।
प्राथमिकता की स्थिति ये है कि हम दोनों भाई इस क्षेत्र से निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं जैसी हम लोगों की शैली है, पार्टी के नेताओं की शैली है, पार्टी नेतृत्व की शैली है कि सबके साथ बैठ करके योजना बनाते हैं, जहां भी कोई कुछ कमी रहती है उसको पूरा करते हैं। उसी तरीके से हम जो है अपने क्षेत्र के कार्यकर्ताओं के साथ बैठ करके क्या वो कमी बताते हैं।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए prime tv के साथ।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।